दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं सब ठीक ठाक होंगे। दोस्तों आज हम बात करेंगे एक पुराने जमाने में जो हम लोग musicsystem यूज करते थे, walkman, उसके ऊपर बात करेंगे। तो आजकल तो देखने के लिए बहुत ही कम मिलता है दोस्तों walkman, तो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये रहा काला सोना, बहुत पुराना musicsystem है दोस्तों, काला सोना। ये कुछ इस तरीके से इसका, अ, कैसेट डालने वाला जो रहता था वो ओपन होता था और इसमें एक कैसेट इस तरीके से हम प्ले करते थे, ठीक है। तो अभी ये Warking में नहीं है, Warking में है बट इसमें बैटरी का प्रॉब्लम है। तो इस वीडियो में आ, इसके ऊपर मैं बात करूंगा कि इसमें हम जो पेंसिल बैटरी जो दो पीस आती थी इसके अंदर, उसको ना लगा के इसमें हम फिक्स बैटरी डालने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये कुछ इस तरीके से ओपन होता था, कुछ इस तरीके से, और इसमें दो पेंसिल सेल इसमें आते थे, ठीक है। वीडियो दोस्तों अगर आप लोगों को थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो हमारा वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और जिन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें ताकि मुझे थोड़ी सी मोटिवेशन मिले। तो चलिए दोस्तों मैं स्टूडियो में, अ, लेकर जाके आप लोगों को दिखा दूंगा कि इसमें हम कौन सी बैटरी डालने वाले हैं और इसमें चार्जिंग पोर्ट हम किस तरह, किस तरीके से लगाने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। तो चलिए चलते हैं सीधा स्टूडियो में।
तो ये रहा दोस्तों Walkman रिकॉर्डिंग Cassetteplayer, इसे भी कहते थे। इसमें रिकॉर्डिंग सिस्टम भी है, हम इसमें रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं और साथ ही साथ इसमें म्यूजिक भी सुन सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ से इस बटन को पुश करने से प्ले होता था और साथ में जो रिकॉर्डिंग का जो बटन दिया हुआ है, दोनों को प्ले वाला बटन और रिकॉर्डिंग जो बटन दिया हुआ है, दोनों को पुश करने से रिकॉर्डिंग होती थी, ठीक है। तो इसके बारे में बाद में आप लोगों को समझा दूंगा। सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी बैटरी के ऊपर। तो यहाँ से इसकी बैटरी, दो पेंसिल सेल की मैं बात कर रहा था, इस तरीके की पेंसिल सेल इसमें दो आती थी, तो इस तरीके से दो पेंसिल सेल से ये वर्क करता था, ठीक है। तो ज़्यादा नहीं, एक, एक कैसेट पूरा मतलब पाँच छः सॉन्ग, ज़्यादा से ज़्यादा सात सॉन्ग ये सुना देता। उसके बाद हम अपनी कलाकारी इसमें करना चालू करते थे, ठीक है। तो मैंने इसका बैक पैनल ओपन कर लिया है। तो इसमें सबसे पहले देखेंगे हम, तो इसका जो स्पीकर का वायर है वो टूटा हुआ है, तो उसको भी हम बाद में कनेक्शन कर लेंगे। इसमें जो पॉजिटिव पॉइंट है वो भी टूटा हुआ है, तो इसको भी हम बाद में कनेक्शन कर लेंगे। तो सबसे पहले हमें इसमें स्पेस एक बनाना पड़ेगा दोस्तों। स्पेस जो है लिथियम बैटरी का साइज़ थोड़ा बड़ा है, तो ये रहा जो लिथियम बैटरी 3.7 वोल्ट, तो इसी से ही हम वर्क करवाएंगे। इसमें दो पेंसिल बैटरी आती थी, इसकी जगह में हम एक ही बैटरी फिक्स करने वाले हैं। तो इसका जो पुराना सिस्टम है यहाँ पर, इसको थोड़ा सा कट what करके जो भी है इसका साइज़ का मैं कर देता हूँ और फटाफट से इसको कटिंग करने के बाद मैं यहाँ पर इस बैटरी को फिक्स कर देता हूँ, ठीक है। तो चलिए बने रहे आप लोग वीडियो में।
तो दोस्तों वीडियो में थोड़ा सा फास्ट कर लेता हूँ ताकि आप लोगों का समय बचे। और वीडियो में देख सकते हैं आप, मैं इसको थोड़ा सा एक्सो ब्लेड से कट कर दिया, इसके लिए जगह बना के इसको यहाँ पर फिक्स कर दिया लिथियम बैटरी को, और साथ ही साथ इसको ग्लू गन से फिक्स कर दिया, ठीक है। तो इसका पॉजिटिव वाला पॉजिटिव में और निगेटिव वाला निगेटिव में मैंने कनेक्शन कर लिया है। साथ ही साथ इसके जो स्पीकर के वायर हैं उसको भी मैं कनेक्शन कर लेता हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से इसकी वायरिंग पूरी कंप्लीट हो गई है। देख सकते हैं आप लोग, कुछ इस तरीके से मैंने स्पीकर के जो वायर टूटे हुए थे उन दोनों को पूरा कंप्लीट कर दिया है और साथ ही साथ इसके जो पॉजिटिव और निगेटिव के कनेक्शन थे, ठीक है। अब आती है बारी इसमें चार्जिंग पिन की। तो ऑलरेडी इसमें पहले से चार्जिंग पिन कनेक्टेड है दोस्तों, तो मुझे इसमें चार्जिंग पिन लगाने की ज़रूरत नहीं है, एक छोटी सी पिन साइड में से इजीली कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें जैसे ही हम पिन को कनेक्ट करेंगे तो पेंसिल बैटरी इसकी चार्जिंग होना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए देखते हैं यह कैसा वर्क अभी करता है। तो थोड़ा सा इसको मैं आपको दिखा देता हूँ बटन पुश करके कि किस तरीके का यह वर्क करता है। ये वाला जो बटन हमारा प्ले वाला बटन है, तो आप देख सकते हैं इसकी जो मैकेनिज्म है वह वर्क करना स्टार्ट कर रही है, ठीक है। तो इसको फटाफट से मैं जो इसका बॉडी है इसको पैकिंग करने के बाद आप लोगों को कैसेट प्ले करके थोड़ा सा दिखाऊंगा और इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो भी आप लोगों को सुना के चेक कराऊंगा, ठीक है। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों कि वीडियो आप लोगों को कैसी लगी। तो तब तक मैं इसको फटाफट से पैक कर लेता हूं और उसके बाद आप लोगों को सुनाते हैं इसमें थोड़ी सी सॉन्ग, ठीक है। तो इस तरीके से कैसेट इसमें प्ले करने वाले हैं हम लोग, देख सकते हैं।
बार बार दिल ये आए, बार बार दिल ये गाए।
ए साइड में अभी इसको बी साइड में प्ले करके देखते हैं। इस तरीके से कैसेट को हम बी साइड में लगाएंगे। माफ़ी चाहूँगा दोस्तों, कॉपीराइट का प्रॉब्लम मुझे आ सकता है, इसलिए मैं ज़्यादा सॉन्ग आपको नहीं सुना पाऊँगा।
हमने तो प्यार में।
चलिए दोस्तों, मैंने इसकी आपको साउंड क्वालिटी चेक करवा दी है और अभी मैं आपको बताऊंगा कि इसमें रिकॉर्डिंग किस तरीके से की जाती थी, ठीक है। तो मेरे पास दो कैसेट हैं, आप देख सकते हैं इन दोनों कैसेट में थोड़ा सा डिफरेंस है। इसकी जो निचले साइड में है इसमें जो पैकिंग है वो टूटी हुई है, यानी कि तोड़ी गई है, जिसलिए कि इसमें हम रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते, ठीक है। और जो दूसरी कैसेट है उसमें पैकिंग प्रॉपर है, यानी कि हम इसमें रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसी कैसेट में थोड़ा सा आप लोगों को रिकॉर्डिंग करके दिखाता हूं कि किस तरीके से हम इसमें रिकॉर्डिंग किया करते थे। हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं सब ठीक ठाक होंगे।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं सब ठीक ठाक होंगे। तो दोस्तों देख सकते हैं इसमें आप लोग रिकॉर्डिंग सिस्टम भी था और साथ ही साथ म्यूजिक प्ले सिस्टम भी था। तो पुराने ज़माने में कुछ इस तरीके का walkman हुआ करता था। आज आज भी मिलेंगे बट बहुत ज़्यादा महंगे मिलेंगे और बहुत कम मिलेंगे, ठीक है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो हमारी ज़रूर अच्छी लगी होगी। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।